नमस्कार दोस्तों मैं शेशी उशन को साथ एक बर्तिर से आपके अपने यूटूब कैनल एजूकेशन पॉइंट पे हाजिर हूँ और दोस्तों आज इकॉनमिक्स के इस वीडियो में हम लोग राश्टियाय का चर्चा करेंगे निशनल इंकम के बारे में चर्चा करेंगे त तो। क्या है राश्टियाय और क्यों हम उच्टों पढ़ते हैं खुशाली और परसंता का आफलांग hin okay नहींगियाजकता या यह नहीं कर सकते हैं कि किसी देश की या किसी अर्थव्यस्था की अनक्रीफ अच्छी हो तो उस देश में उस आई को शिख्षा पर निविषगा जाता है स्वास्त शेवा पर निविषगा जाता है निवेश किया जाता है तो इस तरह से समाने तोर से हम यह कर सकते हैं कि जिस देश की जिस अर्थ विवस्ता की राय अच्छी हो वहां पे लोगों का जीवन अस्तर अच्छा होगा वहां के लोग ज्यादा प्रशन और खुशार होंगे ठीक है दोस्तों और इसी कारण से जब 1990 अगलब्बी में मानव विकास सुचकां की सुरवात हुई थी Human Development Index की शुरू हुई थी तो उसमें आई को राष्ट्याइक को एक महतपूल प्रात्मिक्ता दिया घ्या ता और मानव विकास के तंद्र में आईक को एक महतपूल अस्थाँ दिया थीक है दोस्तों अब किसी भ और एक है NLP, यह चारों किसी भी और विवस्था का आकलं किसी भी आप विवस्था में आई के आकलं करने के चार द्रिश्टी कोन है, इसको हम one by one करके समझेंगे, ठीक है दोस्तों, तो चलिए सुरुआत करते हैं GDP को, GDP जो कि आप लोग बहुत न्यूज पेपर, समार चार प समझ लेंगे, ठीक है दोस्तों, और दूसरी बात कि इन टॉपिकों से, रास्तिया ऐसे जो GDP, GNP, NDP, NNP है, उनसे हर इंजामनेशन में, बहुत मात्रा में काफी सारे questions पूछे जाते हैं, ठीक है दोस्तों, इसको आप अच्छे से देखिए, ताकि इंजामनेशन के लिए आपको यह बहुत ही लागाया शिद्ध हो, ठीक है दोस्तों, तो सुरू करते हैं, GDP को, GDP मतलब, Gross Domestic Product, इसको हिंदी में कहते है, सकल, घरेलू, उतपास, अब ग्रोस, यहाँ ग्रोस का मतलब होता है, टोटल, टोटल जो हम लेते हैं न दोस्तों, पुल, उसका ग्रोस का यह मतलब, घरेलू, उतपास, मतलब उतपादन, तो इसको हम अगर समाने तोर पे, GDP को डिफाइन करना चाहे, तो उसको हम एक लाइन में, जो डिफाइन कर सकते हैं, कि GDP किसी भी अर्थ विवस्था में, घरेलू सीमा के अंतरगत, एक वितिये वर्ष में, उतपादित, सभी ब समूधरी के मुल्य है, अब यहाँ पे एक एक बोर्ड का मतलब आख आख मुझे दोस्तो, घरेलू सीमा का अंतरगत, अब भारत के प्रपेक्श में बात करें, तो भारत के घरेलू सीमा, जो उतका शीमा है, शीमा का मतलब है कि बहारत का जो बॉन्डरी है, उसके आलाबा, जितने बस्तू का उत्पादन होता है, सब्पोज कि ये की कार का उत्पादन हुआ, बिस्किट का उत्पादन हुआ, ब्रेट का उत्पादन हुआ, अंतिम बस्तू, अंतिम बस्तू उस कहने का ये मतलब है, कि जिसके बाद उस बस्तू का रूप नहीं बदले, क्योंकि अगर हम आटा की बात करें, तो आटा से हो सकता है कि बिस्कुट बने, और बिस्कुट फिर आदमी के उपयोग नादा है, तो आटा को हम नहीं लेंगे, जब तक कि आटा डिरेक्ट कांजूमर के पास नहीं हो करके, वो सिधे उपयोग ना करें, अगर आटा से सिधे बिस्कुट ब दिखते हैं कि अंतिव बस्तू और सेवा और सेवा कर मतलब हुआ कि जितने सरेपरिवान होते हैं होस्पिटल के जितने equipment instrument होते हैं जिससे सेवा दी जाती है इसके अलावा हमारे एसमें अगर और हम किसी देश का 6DP निका लेंगे तो उसमें आजwang बहुते हैं डые शेकर के दोस्तों ओस्तों पिसमें श्प्वोगा रीडिका धेलोगा तो लिए जाते हैं दोस्तों वह है अंतिम उत्पादित बस्तों और सेवाओं का मौधित मुल्ली सबोज किसे हमारे पास अंतीम लेते हैं सपोज किसे हमारे पास थे केजी 3 kg हमने wheat है मेरे पास advertisers गजित अब इस 3 kg wheat से suppose किजी हम लोगों ने 2 kg अनाला flower निकाला है 2 kg 2 kg flower उसमें से हमने क्या किया 2 kg में से 1 kg 1 kg हमारा आता ही बच्चा और बाकी तो 1 kg gods उस case 1 kg में से सब्सक्राइब करें लिए गाली आध़ा क。 सब्सक्राइब करें पेद्सका。 विसकित बनաղै और बाके इसमेंसे एक कीडि बचा है वो एक क seulement का सुपोस घीजी हम लोग सूजी बनाई वो इसमेंसे कीडि आधा कीडि बरेड लिया और य Sahत थ्री केजी से ट्वा केजी बना बना उस द्वा स्थो Spencer उसका सोची बता, अब हम इसका suppos किजिए कि यहू suppos, किजिए अगर आप कहते हैं कि कीस रूपे किलो है, कीस रूपे पर केजी है, तो total value किए हो कितना हो जागा लगगे रूपे, आठा suppos किजिए आपको 40 रूपे पर केजी है, चानिस रूपय के बहुते हैं, तो 2 केजी का सी रूपय हो जाएंगे, और यहां पर आठा किपनी का हो जाएगा 1 केजी बटा, तो 40 रूपय का वह आठा हो जाएगा 1 केजी का वैल्यू, सपोज किजिए कि ब्रेड, आधा किलू जो ब्रेड है, उसका वैल्यू हमारे पास आय है, उसका सपोज किजिए वैल्यू हमारे 50 रूपय हो गए, ठीक है दोस्तों, तो अगर फाइनल वैल्यू हम अगर इसमें जोरना चाहे, उस अर्थ रूपय का, तो क्या हो जाएगा, 40 रूपय आठा का, 40 प्लस 30 रूपय ब्रेड का, 30 प्लस बिस्किट चालिस का, 40 और प्ल का सूजी का, तो यह हो जाएगा, टोटल कूल मिलाकरी का, 90, 120, 160 रूपय जो होगा, उस छत्र का फाइनल मौदरिक मुली उस जो उत्पादन हुआ, उस पादन के जो जितने बस्त हुए, उसका जो अंती मौदरिक मुली हुआ, वो 160 रूपय हुए, तो हम कह सकते हैं कि उस मुआप अगर हम सुपोज कीजें कि आंटा भी हंनले उत्पादन खुआ का ठीक जोज हुआइचें कि आघर हम क्यों को जोरते हैं कि आंगर सब्सक्राओं का भी उत्पादन जोरते हैं, यह उत्पादन तो 9 kg यहानल भी हुआ था, उत्पादन बस्त बाल केजी बिस्किट भी हुआ है और एक केजी सोजी भी हुआ है लेकिन यह इंटर्मिडियर अस्टेज है क्योंकि यह तीन केजी आंटा है उसको हम कंवर्ट कर दिया अंतिम रूपों में अब इसके बाद यह आंटा को डैरेक रोटी पकाती ही खाया जाएगा ब्रेट को सीधे अब इसका रूप में कोई परिवर्थन नहीं होगा जब यह परिवर्थन नहीं होगा तो यह बस्तू क्या हो जागा अंतिम बस्तू हो गए और इसी अंतिम बस्तू का वैल्यू हमको कैल्कुलेट करना होता है GDP में अगर हम 30-3 kg यह कभी मुल्य और 2 kg यह कभी मुल्य उत्पादन में जोर देंगे तो क्या आउजा कर डवल एक पांटिंग हो जागा दो दो बाड़ जोरना पर जागा जिसके कारण हमारी जो GDP आएगी वो एगजक्त नहीं आएगी इसलिए दोस्तों इसमें जो लिया जाता है कि एक बत्य वर्स में सपोज कि एक वर्स का यह उत्पादन है तो उस घरेलू सिमा के अंतरगर एक वित्य वर्स में अंतिंबस्तू का क्या मुली हो जाएगा 160 रुपे हो जाएंगे, अब उसमें हमें सेवा का मुली जोरना है, तो सेवा हमें क्या चाहिएंगे, सपोज कीजिए कि होस्पिटल, रेलवे, स्कूल, सिछा, इस सब पे, हमें सपोज कीजिए कि ये तो समान का हो गया, गुर्स का वैल्यू, और सेवा पे जो अगर वैल्यू क्या जोरा जाता है, तो वो क्या जोरा जाता है , तो बिधेशों में स्थित, भारती जोटावास की आहे, अब भारत की दुतावास, बिदेसों में जो है हूद करें, और यहांके बिदेशों का जो दूताबास है, वो बिदेशों के राजनितिक सिमा के अंतरगर आते हैं, तो घरेलू सिमा, तो कि जो इंडियन इंबसी से जो इलकम जंडेट होगा, सपोज कि किसी को पास्पोर्ट बनवाना है बिदेशों में, पास्पोर्ट एक्सपाइड हो गया, या ए आधियन इंबसी से आईजनरेट हो गया, इसके अलावा जो GDP में जो रहा जाता है वो प्रवासी भरतियों किया है, रेजिदेंशियल इंडियन अब रेजिदेंशियल इंडियन काँ सा है? किसको बोलता है? तो जो भारत में एक साल में 181 दिन से जादा रहते हैं, या चार स साल में 355 से जाता है उसको हम रेजिजेंसियल इंडियन या प्रवासी भारती यह करते हैं अब वो अगर आर्थी क्रिया में अर्थी गतिविली में भारत में संलगन है तो उसका जो आए होगा वो भी भारत के अंदर में ही भारत के घरेली शिमां में हो रहा होगा तो उसको हम इस जी डीपी में कौंद करेंगे दोस्तों तो सब्सक्राइब प्रवासी भारतियों की आए जो है वो दस रुपे है एक साल के ठीक है एक बित्य बर्स में दस रुपे रेजिजेंसियल इंकम की आए हो गई उसके अलावे जो जहाज रानी और उडियन उद्यों का है सब सब्सक्राइब कोई जहाज भारत से माल लेकर के पाकिस्तान गया पाकिस्तान से फिर वो सौथ अप्रिक आ गया तो अगर वो जहां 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 जाता है वहां महां तो इलकम जनरेट करता है लेकिन वो जो इलकम जनरेट कर रहा होता है वो उस देश के सीमा का अंदर गता ह लेकिन अगर एक जहाद एक से एक देश को चुर के दूसरे देश तीसरे देश चंथे देश में जाता है तो हर देश के सीमा में अलग-अलग वाई जनरेट करता है तो क्या वो अलग-अलग देशों को आई में जुरा जाएगा आई में जुरा जाएगा नहीं इसमें थोरा स के द्वारा जो जन्रेट किया गया है होगा उस देश के GDP में जोरा जागा जिस देश का वो एरोपलेन होगा जिस देश का वो शिप होगा तो अगर भारत का कोई जहाज समान लेके पाजिस्तान जाता है सौथ असरिका जाता है अगर और और भी कोई देश जाता है तो उनके दौरा जितने भी जो इंकम होगा, वो भी हमारे GDP में जूरे जाएंगे, उसको भी हम लोग अपने घरेलू सिमा का उत्पादन सेवा मानते हैं, उसी तरह से उडियन उत्योग जैसे एरोब्लेन एक देश से अमेरिका जाना है, तो यहां से पहले लंदन जाएंगे, लंदन से 10 रुपे और जूर गए, तो कुल मिलाकर जो होगा, अगर हम 2020 की बात करें, 2019 और 2020 की बात करें, 2019 और 2020 की, तो टोटल 300 रुपी जो हो जाएंगे, वो यहां के GDP हो जाएंगे दोस्तों, तो अब आप यह तो हम मैंने एक particular example लेके समझाया, जो GDP हम लोग कैलकुलेट करते हैं, वो बहुत सारे baskets of goods and services को एक जगा लिया जाता है, जिसमें एक content government के लिए रखिया जाता है, कि इस इस बस्तू का एक list मनाया गया, और उसके बारा जो income generate किया जाता है, या जो बस्तू उतपादम हो जाता है, उसका जो final moderate मुल्य होता है, उसको जोर के एक साल में हम कहाते हैं कि इंडिया की GDP इतने रुपी हैं, तो आप कहेंगे जो आपने रुपी में बदाया, लेकिन हमने GDP को percentage में परहा होता है, यह 30% से GDP बढ़ गया, तो आप सपोज़ की कि 19-20 में 300 रुपी हो गए, और 20-21 का GDP और 2021 का GDP निकालेंगे उसी तरह से, और जब हम calculate करेंगे, तो सपो कि इंडिया की GDP है, वो 2019-2020 के respect में, 2020-21 में 10% से बढ़ी है, इसी लिए generally हम लोग total value में बात नहीं करते हैं, percentage में generally बात करते हैं, उसके बिर्दीदर को GDP के growth rate को बताते हैं, कि हमारा जो उत्पादन है, जो सेवा का growth rate है, बढ़ने की percentage है, वो इतनी percent की है, चीए दोस्तों, तो इस तरह से GDP का calculation किया जाता है, ठीक है, I hope कि आपको GDP अच्छे तरह से समझ में आ गए होंगे, आप इस GDP का उपयोग किस तरह से किया जाता है, तो GDP का उपयोग जो उसके percentage बिर्दीदर होते हैं, अर्था GDP में होने वाले वार्षिक परिवर्तन ही, किसे भी अर्थ विव लेकिन उसके GDP से हम देश के जो शेवा और जो भुड्स हैं, उसके quality के बारे में बात नहीं कर सकते हैं, उसके सक्ती के बारे में तो बात क्या जा सकता है, जितना GDP जादा होगा, उतना देश के पास सक्ती आसिक सक्ती जादा होगा, लेकिन हम यह नहीं कर सकते हैं, कि उसमे जो जनेरेटेड जो उत्पादित बस्तू है या शेवा है उसका क्वालिटी की इस तरह का है उच्छ है या निम्न है तो हम इस तरह से GDP के दारा यह नुमान नहीं लगा सकते हैं तिसमी बात है कि जो जीडीप का उप्योग वल्ड बैंक और आयमेस इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है वह विवीज अर्थ वेवस्थाओं को तुलना करने के लिए करते हैं वह अर्थ आयमेस से जूरे हुए वल्ड मैंस से जूरे हुए सभी सभी अर्थ वेवस्था सभी इस आंगे से जि़ीडीप को सुरीनीवध रेंकिंग करते हैं और जो देश जीडीप जिसका जादा होता है उसको फिर्स्टं पर रस्फान पर रखता पर अधेल hetउ में गेश्वग्ध ऑन से गएसले नीजेघ्टियपी ओर एक होता है अब कैसे दोस्तों तो अभी हमने जो निकाला है जैसे सपोज किजिए कि 2019 का GDP हमने इंडिया का निकाला 300 रूपी तो वो हमने निकाला है जो हमारे उत्पाकित समान हुए सपोज किजिए कि आंटा ब्रेड बिस्किट उसको हम मार्केट प्राइस पे अभी बजार का जो मुल्य है उसके हमने निकाला और उसके बाद 20-21 का जो निकालेंगे वो भी उसी प्राइस पर निकालते हैं तो उसमें क्या होगा कि समानों प् उसका जो रेड जो भी रेड होता है उस टाइम में मार्केट में उसी वैल्यू से उस समान के मुल्य को हम कैलकुलेट करते हैं लेकिन रियल जीडिपी में क्या होता है कि हम एक बेस येर मानते हैं सपोज भी जाए कि अभी बेस येर 2017-2018 रखा गया है जो कि सेंट्रल अधन हो रहे थे सपोज कि यह अटा ब्रेड विसकिक उसका जो मुल्य जोरा जाता वह 2011-2012 से जोरा जाता कि 2011-2012 में जो उसका प्राइस होगा उसी के अमसाल से इसका वैल्यू इसकी लागत को कैलकुलेट किया जाता लेकिन CSO पे ही GDP निकालने की जिम्यदारी होती है और तो हरे पांच-छे साल साफ साल में बेस यह को चिंज करके रहता है तो कि महाई बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी तो रियल गीडिपी और नॉमिनल गीडिपे बहुत ज्यादा डिफ्रेंस हो जाएगे इसलिए अभी जो करेंट में CSO जो है Central Statical Organization जो करेंट बेस यह रखा ह औरल्णीच कर तो आप ठीकशन कर सकते हैं total value कि चितना होगा तो तीस रुपे यह होगे 20 अखकी काफ़ और 2020 साथ और दिस आस्टी रुपे ऑगे तो तो क्या हो जागा दोस्तो असी रुपे हो जाएंगे टृक्या दोस्तों और Tiक है दोस्तों और यहां पे यहांपे एक सुशाट रुपए हो रहे थे अगर हम करेंट एर का मार्केट प्राइस से अगर हम कैल्कुलेट कर रहेते GDP को तो 160 हो रहेते जबकि real GDP में उसका value 80 रुपे हो रहे हैं ठीक है दोस्तों तो actually हमारा जो real GDP है वही मुख्षिता हमारे अर्थ व्यस्ता को दर्साता है अर्थ व्यस्ता में पूचित उत्पादम को अर्थ ति क्योंकि हो सकें कि सपोज की गिए एक इंगेमिघ्जामपल लेकर आपको बता रहा हूं कि यह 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 में 2018 2019 में 2020 में इस में एक को उत्पादम किया इस सब्चिती यह डिजिए कि 5 में 2018 ने उत्पादम किया झे इस सब्यूज केंat वी दिजितंगे 2030 पूर पाण है कि अधिन्रेस निन का में फीन का सिंगे यह है और हिस stated कम reduced ऐुंदु और हिंए यहां तो कि उसके इस्के अजीओ करेंगे कि आधा के इन्टलुपे यहाँ नेड है कि आधा कर दे शके अधा कि एक अधो कि हम देख रहे हैं कि जो GDP है दोहजार अठारत के बाद 125 के बाद 160 हुआ है तो उसमें ब्रिदी हुआ है और 160 के बाद 150 हुआ है इसमें GDP में गिरा बटा ही है यह डॉमिनल जीपी मार्केट प्राइस पे 2019 और 2020 हमने कैलकुलेट किया अगर रेल जीपी कैलकुलेट करते तो 2018 में 25 रुपया था और 17-18 था अगर सबस्किजे कि हमारा बेस यह रहा है 25 रुपया तो हम 2019 में भी 25 पर ही कैलकुलेशन करेंगे तो सबस्किति अगर हम रेल जीपी निकालते तो क्या हो जाता दोस्तों 2017-18 में 2017-18 में जो वैलू होता वह 125 रूपे ही होता लेकिन 1819 में जो वैलू होता वह 25 इंटू 4 100 रूपे हो जाता और 2020 में 3 रूपे तो 25 इंटू 3 75 रूपे हो जाता यानि कि हम देख रहे हैं कि जो 2017 1825 था 1819 में 100 रूपे हो गए और 2020-1920 में यह होगे 75 रूपे यानि कि रियल जीडिपी में प्राइस हमेशा गिरते जा रहा है और वह इसी लिए हो रहा है क्योंकि यहां पर हमारा वैलू देखिए आप प्रडक्शन तो कम होते जा रहा है लेकिन इसमें देख रहा है कि प्रडक्शन होने के बाद भी GDP बढ़ाया गया घृडिपी में बढ़ा हुआ दिखाई दिया है लेकिन जब हम रियल जीडिपी में देखते है तो प्रडक्शन घड़ा यानि कि वैल्यूवी इस का हाद गया तो यह हमारा वास्ट बिक तश् स्रेमी वढ करते हैं रैंकिंग करते हैं ठीक है दोस्तों किसे अलावा जो जीडियक का रैंकिंग क्या जाता है ओप पर। पर्चेजिंग पावर परेटी के अधार पे भी किया जाता है क्राइशक्ती तुलिता के अधार पे भी किया जाता है तो क्या है पर्चेजिंग पावर परेटी उसको हम लोग दोस्तों नेक्स वीडियो में देखेंगे और नेक्स वीडियो में यह देखेंगे कि पर्चेजि तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को सेर कीजिए, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तन जाएंगे दोस्तों.